हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी? I hope सभी अच्छे होंगे। जो आने वाले दो दिन है वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जिन जिनका आपका rrb Clerk का प्री का एग्जाम है, क्योंकि कल और परसों आपकी दो दिन बचे rrb Clerk के लिए। उसके बाद जो शिफ्ट स्टार्ट होगी वो होगी आपकी आरआरबी पीओ के लिए। तो आपको रिलैक्स होना है, जितना हो सके उतना पॉजिटिव सोच आपको रखनी है, क्योंकि अगर आपका ब्रेन और आप अगर हेल्दी रहोगे तभी आपका एग्जाम क्या होगा, एकदम परफेक्ट तरीके से हो पाएगा। ये आपने जो पहले दिन का एग्जाम था उस दिन मैंने आपको बताया था, जैसा मेरा पहले दिन का एग्जाम था तो मैं जस्ट मैंने आपको बताया था आपको एक तो अपना हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ आपका पेपर अटैम्प्ट करना है, क्योंकि जो पहले शिफ्ट आई थी वो आई थी आपकी ईजी लेवल की। उसके बाद आने वाली जो शिफ्टों में थी आपकी cash late D I wrong number series आपकी जो आई थी, तो उनसे बच्चों के जो अटैम्प्ट थे वो क्या हो गए, लो हो गए। तो जिन जिन बच्चों की हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी है उनको नॉर्मलाइजेशन का फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। तो आपको इसी चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको जो पेपर अटैम्प्ट करना है वो करना है हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। स्पीड का तो फोकस करना ही है, क्योंकि ये क्या आपका सबसे ईजी पेपर माना जाता है, ठीक है। तो इसमें देखो जो IBPS ने इस बार क्या किया है, उसने क्या करा, केस लेट डी आई आपकी डाल दी है, ठीक है, और रॉन्ग नंबर सीरीज भी ऐसी डाली है जिसमें थोड़ा आपका टाइम कंज्यूम हो रहा है। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। पेपर को ऐसे अटैम्प्ट करना है कि मैक्सिमम स्कोर आपको करना है, ठीक है। जैसे मैं एग्जाम्पल के तौर पर बताऊं तो आपको मैथ्स में क्या करना है, सबसे पहले स्पीड जो बूस्टर होता है, स्पीड मैथ्स जो होती है उसको आपको अटैम्प्ट करना है पहले। उसके बाद रीजनिंग की बात की तो मैंने कहा था मिसलेनियस टॉपिक जैसे इनइक्वलिटी हो गया, कोडिंग डिकोडिंग हो गया, आपका स्लॉग्स हो गए, इनको पहले अटैम्प्ट करो। उसके बाद आप जाओ पजल और सिटिंग अरेंजमेंट पे। और जो आपका मैथ्स सेक्शन में जैसे स्पीड मैथ्स अटैम्प्ट करने के बाद आप जाओ डीआई सेक्शन पे। उसके बाद आप जाओ जैसे आपके अर्थमेटिक में भी आपको दस क्वेश्चन आपके आते हैं, उसमें भी तीन से चार क्वेश्चन ऐसे होते हैं तो आपको देखते ही सॉल्व हो जाते हैं, उनको पहले अटैम्प्ट करो। ऐसा कोई भी क्वेश्चन पहले अटैम्प्ट नहीं करना है आपको जो आपका टाइम खराब कर दे। टाइम जितना ज़्यादा खराब होगा उतना ही उस क्वेश्चन के चांसेस क्या होंगे गलत के, उतने ही हाई हो जाएंगे। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है, रिलैक्स करना है। जिन बच्चों का कल पेपर है वो आज बिल्कुल स्टडी नहीं करेंगे, वो जस्ट आपकी इंजॉयमेंट करेंगे। जितना हो सके अपने ब्रेन को रिलैक्स करना है, अपने पेरेंट्स के साथ इस टाइम स्पेंड करना है। और जिन बच्चों का परसों एग्जाम है वो आज पढ़ाई कर ले, उसके बाद कल वो रेस्ट करेंगे। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए, best of luck for tomorrow student. And अब ये ध्यान रखना है, एक चीज़ आपको लास्ट टाइम बता दूं, पेपर में आपको स्पीड के साथ साथ एक्यूरेसी के ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and best of luck.